जो सबसे ज़ादा संविधान की दुहाईयां देते हैं तो उनको इस बात की भी जिम्मेदारियां लेनी चाहिए कि जो वो अपनी दादी के अपने पिताजी के नाम पर वोट बटोरते हैं तो उनके किये गए कारणामों की भी क्या वो जिम्मेदारी लेते हैं और आज जो सम्विधान की सबसे जादा दुहाईयां देती हैं ये भी जरूरी है कि उनका खुद का ट्रैक रिकॉर्ड वो देखें सम्विधान की जिस तरह से धर्जियां उड़ाई गई है और जिस तरह से गला घोटा है एमर्जनसी के दौरा और सबके सम्विधानिक अधि जिम्मेदारियां लेनी चाहिए कि जो वो अपनी दादी के अपने पिताजी के नाम पर जो है वो वोट बटोरते हैं तो उनके किये गए कारणामों की भी क्या वो जिम्मेदारी लेते हैं और आज जो सम्विधान की सबसे जादा दुहाईयां देती हैं ये भी जरूरी है क उनका खुद का ट्रैक रिकॉर्ड वो देखें सम्विधान की जिस तरह से धर्जियां उड़ाए गई है और जिस तरह से गला घोटा है एमर्जंसी के दौरा और सब के सम्विधानिक अधिकार जो है इन्होंने छीन लिये थे वो सब भी हम बार-बार दुनिया को याद दिला हैंगे ताकि इस तरह का खिलवार जो है सम्विधान से के साथ दूसरी बार हो ना पाए धन्होंने जो सबसे जादा सम्विधान की दुहाईयां देते हैं तो उनको इस बात की भी जिम्मेदारियां लेनी चाहिए कि जो वो अपनी दादी के अपने पिताजी के नाम पर जो इमर्जंसी के दौरा और सबके सम्विधानिक अधिकार जो है इन्होंने चीन लिये थे वो सब भी हम बार बार दुनिया को याद दिलाएंगे ताकि इस तरह का खिलवार जो है सम्विधान से के साथ दूसरी बार हो ना पाए धन्होंने कि जो सबसे ज़्यदान की लेते हैं और आज जो सम्विधान की सबसे जादा दुहाईयां देती हैं ये भी जरूरी है कि उनका खुद का ट्रैक रिकॉर्ड वो देखें सम्विधान की जिस तरह से धर्जियां उड़ाई गई है और जिस तरह से गला घोटा है इमर्जंसी के दौरा और सबके सम्विधा अधिकार जो है इन्होंने चीन लिये थे वो सब भी हम बार बार दुनिया को याद दिलाएंगे ताकि इस तरह का खिलवार जो है सम्विधान से के साथ दूसरी बार हो ना पाए धन्यवाद